दोस्तों, iPhone इतना महंगा क्यों है? पहला, हथौड़ा टेस्ट कीजिए दुनिया के सारे स्मार्टफोन्स पर। मैं स्मार्टफोन्स की बात कर रहा हूं, नोकिया की बात नहीं कर रहा। हथौड़ा टेस्ट कीजिए, iPhone वाज सबसे मजबूत निकलेगा। दूसरा, एंड्रॉइड फोन्स में वायरस आ सकता है, iPhone में कोनो वायरस नहीं। तीसरा, iPhone की वीडियो क्वालिटी फाड़ू है, कोई फोन नहीं टिक सकता इसके सामने। चौथा, दिन तो दिन ये रात में भी एकदम चौकस पिक्चर लेता है। पांचवा, आप हो हांगकांग में, iPhone आपके हाथ में है, आपकी मैकबुक एयर है मुंबई वाले घर में, आपका आई मैक कंप्यूटर है लंदन वाले ऑफिस में, आपका आईपैड एयर है न्यूयॉर्क वाले ब्रांच ऑफिस में, आईपैड प्रो है टोक्यो वाली ब्रांच में। जादू देखो एप्पल के इकोसिस्टम का, आप अपने iPhone के नोटपैड में कुछ लिखोगे, दुनिया भर में रखे आपके सारे डिवाइसेस में अपने आप सब कुछ अपडेट हो जाएगा। छठा, 20 फुट पानी में डालिए दुनिया के सारे स्मार्टफोन्स को, सबसे ज्यादा वाटरप्रूफ iPhone निकलेगा। दोस्तों, iPhone 13 और 13 प्रो अभी कुछ घंटे पहले ही लॉन्च हुआ है। ढेरों खास बातें हैं इसमें, लेकिन शो ऑफ करने वालों के लिए फोन बिल्कुल बेकार है, कुछ नया नहीं है। देखने में वही पुराने iPhone 8, 10, 11, 12 जैसा, सैमसंग की तरह कोई फोल्ड नहीं, कोई फ्लिप नहीं, मगर जिसको शो ऑफ नहीं, फीचर से प्यार है, वो मर मिटेंगे। ठाकुर तो ग्यो। सुनते जाओ। पहला, फ्रंट ग्लास पर एक्स्ट्रा सेरेमिक शीट लगाई है, एक्स्ट्रा। एप्पल ने क्लेम किया है कि ये अब तक का सबसे मजबूत मोबाइल फोन होगा इस दुनिया का। आएगा तो जरूर हैमर टेस्ट करेंगे, देखते हैं कितना मजबूत है। दूसरा, 20 फुट पानी में ये आधे घंटे तक पड़े रहने पर भी फर्स्ट क्लास काम करेगा। 20 फुट तो बहुत बहुत होता है, मतलब बुरी तरह से गिरा तो सेफ और बुरे वाले पानी में गिरा तो सेफ। कहा था ना, दिखावे वालों के लिए बेकार, काम करने वालों के लिए चौकस। लुक्स में एप्पल ने पिछले 14 सालों में कोई खास बदलाव नहीं किया है। 2007 में सबसे पहला iPhone आया था, 1 से लेकर 13 तक फोन को बड़ा किया है, स्क्रीन को बड़ा किया है और फोन को हल्का किया है, स्लिम किया है। ये लोग ध्यान लुक्स में नहीं लगाते, ध्यान फीचर्स में लगाते हैं। जैसे अब की बार iPhone 13 की स्क्रीन को हद पार चिकना किया है। आपको गेमिंग का शौक है, कमेंट्स का शौक है, किसी तरह की कोई एडिटिंग शेडिटिंग करते हो और चाहते हो जल्दी जल्दी स्वाइप करो, स्क्रॉल करो, या चाहते हो आपकी उंगलियां मोबाइल पर मक्खन की तरह फिसलें, मतलब आप छुओ और स्क्रीन आगे, तो ये फोन आपके लिए है। या यूं समझो इतनी चिकनी स्क्रीन जैसे हेमा मालिनी के गाल। नीचे कमेंट सेक्शन बताओ किस पॉलिटिशियन ने हेमा जी के लिए ये डायलॉग मारा था। फिर एक मिनट खत्म हो गया। एक शॉट कम से कम आधे घंटे का होना चाहिए। बड़ा साइज, चिकनी स्क्रीन, स्क्रीन को छुओ, उंगलियां फिसलेंगी। आज कैसी कैसी भाषा का प्रयोग किया, पता नहीं ये लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे। मैंने आपको हमेशा कहा है कि iPhone दिखावे के लिए नहीं है, फीचर्स के लिए है। आपको फोटोग्राफी का शौक है ना, भूल जाओगे सब कुछ। डीएसएलआर का तो बाप है, और प्रोफेशनल फोटोग्राफी में जो इतने सारे इक्विपमेंट्स रखने पड़ते, इसके बाद नहीं रखने पड़ेंगे। इस वीडियो को देखो, इतने अंधेरे तक में आप इतनी क्लियर फोटो ले सकोगे तो प्रोफेशनल कैमरे की क्या जरूरत है। वो जो सारे अच्छे काम करते हो ना लाइट बंद करके, वो अब लाइट जला के करना, अगर कोई पर्दे के पीछे हुआ और उसके पास iPhone 13 हुआ तो लेने के देने पड़ जाएंगे। दूसरा, इसके सिनेमैटिक मोड के कारण ये फोन ऑटोमेटिकली आपके सब्जेक्ट को फोकस कर लेगा और आसपास की सब चीजों को धुंधला कर देगा। ये बड़ा मस्त फीचर है, जो वीडियोग्राफी जानते हैं वो तो मर मिटेंगे इस पर। तीसरा, बहुत पास की फोटोग्राफी करनी है जो आप नेकेड आई से नहीं देख सकते, iPhone 13 देख लेगा, मस्त देख लेगा। अगर आप किसी लेक पर घूमने जा रहे हो और आपका फोन लेक में गिर जाए तो चिंता मत करना, 10 फुट नीचे डेढ़ साल बाद निकालोगे तो वैसे का वैसा। बस फोन iPhone होना चाहिए। लोग इतनी गारंटी करते हैं और पैसा आने के बाद तू कौन मैं कौन, मगर iPhone इतनी गारंटी करता है और इतना निभाता है। प्रूफ है इस लेडी का जिसने अपना iPhone 8 गिरा दिया साउथ कैरोलिना रिवर में और बहुत पछताई, क्योंकि इसमें उसके स्वर्गवासी पिता के मैसेजेस थे जो इसके लिए बहुत प्रिय थे। और हैरान रह गए जब डेढ़ साल बाद उसको फोन आया एक यूट्यूबर का जिसका काम ही था गोताखोरी करते हुए नदी से चीजें खोजना, क्योंकि वो हमेशा अपने व्यूअर्स को दिखाता था रिकॉर्डिंग्स। तो उस दिन उसका कैमरा भी ऑन था, तब iPhone गारंटी करता था 7 फुट तक की और ज्यादा से ज्यादा आधे घंटे की, जबकि फोन मिला 10 फुट नीचे डेढ़ साल बाद। यह हद हो गई अंडर गारंटी की। इंफॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, नहीं तो मिलते हैं तुक्के से स्क्रॉल करते हुए।